नमस्ते और शांति, आप सब श्रोताओं का आपका स्वागत है आपके ही यूट्यूब चैनल पर seek the soul the truth lies within में। आत्मा को पहचाने, आत्मा ही सत्य है। और आज के दो सौ चौवनवे दिन के ईश्वरीय वरदान में जाने से पहले आप सबके लिए जो नीचे लिंक दिया गया है, वहाँ पर जाकर के आप प्लेलिस्ट में बहुत सारे डिफरेंट अलग अलग टॉपिक्स पर वीडियोस देख सकते हैं। और सारे के सारे वीडियोस में अगर आपको कुछ अच्छा लगे तो आप ज़रूर औरों के साथ भी शेयर करिए, उसमें कमेंट भी ज़रूर छोड़िएगा। तो देखें आज परमपिता परमात्मा आज के वरदान में कहते क्या हैं। बाबा कहते हैं शरीर को ईश्वरीय सेवा के लिए अमानत समझकर, ये जो हमारा शरीर है इसको ईश्वरीय सेवा के लिए अमानत समझकर कार्य में लगाने वाले नष्ट मोहा भवा। बहुत ही इंपॉर्टेंट है ताकि हमारा डिटैचमेंट फील हो, ताकि हम इससे साक्षी हो जाएं अपने शरीर के साथ में भी। तो बाबा कहते हैं विस्तार में, जैसे कोई की अमानत होती है तो अमानत में अपनापन नहीं होता। किसी और की चीज़ को अगर आप संभालते हो तो आप उसको संभालते हो, लेकिन उसमें आपका मोह नहीं होता और साथ ही साथ आपका अपनापन नहीं होता। तो मेरा है, किसी को दूंगा नहीं या दूंगी नहीं, या इसी तरीके से इस्तेमाल करना है इस चीज़ को, तो वो नहीं होता। ममता भी नहीं होती है, हाय ये कैसे हो गया, हाय ये क्यों हो गया इस चीज़ को ऐसा, तो वो भी नहीं होता आपको। तो ये शरीर भी ईश्वरीय सेवा के लिए एक अमानत है। कहते हैं ना भगवान ने ये शरीर दिया, कहते हैं हम सब कुछ भगवान ने दिया, लेकिन ये शरीर, इसके ऊपर जब आती बात तो ये भगवान ने दिया है ये नहीं हम सोचते। तो परमात्मा चाहते हैं कि हम इस चीज़ को भी क्या सोचें कि ये किसने दिया, परमात्मा की अमानत है। तो अगर परमात्मा की अमानत है तो इसकी देखरेख करनी भी ज़रूरी है, एक्सरसाइज करना भी ज़रूरी है, खान पान भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन किस प्रकार का खान पान। तो परमात्मा ने कहा है कि ये शरीर रूपी मंदिर है, इसमें आत्मा रूपी दिया है। तो इस मंदिर में अगर आप गंदी चीज़ें डालोगे, कैसी चीज़ें, नॉन वेजिटेरियन फूड जो कि इसको अंदर शरीर को सड़ाता है, ऐसी चीज़ें डालोगे, मुर्दे शरीर डालोगे, चिकन भी क्या हो गया, मटन भी क्या, मुर्दे शरीर हो गए, तो ये तो क्या बन गया, आपका कब्रिस्तान बन गया, तो ये मंदिर नहीं रहेगा फिर। तो आत्मा दिया, शरीर मंदिर, तो इसको मंदिर के जैसे रखना है, सिर्फ बाहर से सुंदर नहीं रखना है, स्वच्छ, अंदर भी क्या डालते हो उसको अभी ध्यान रखना है। तो कोई डेड बॉडीज को मंदिर में लेके नहीं आया जाता ना, तो कोई डेड बॉडीज को अंदर भी खाना नहीं चाहिए। तो परमात्मा कहते हैं तो ये शरीर भी ईश्वरीय सेवा के लिए एक अमानत है। ये अमानत रूहानी बाप ने दी है तो ज़रूर रूहानी बाप की याद रहेगी। भगवान का दिया हुआ शरीर है, परमात्मा आप चलाओ इस शरीर को, मैं इसको परमात्मा की सेवा में यूज़ करूं। सेवा में कैसे, सिर्फ धन से नहीं, तन से भी सेवा कर पाएँ। अगर तन से नहीं कर सकते तो धन से सेवा करें। तो तन, मन और धन, ये सारी चीज़ें इस्तेमाल करें। जब तक हम आत्मा शरीर में, तब तक हम सोच सकते हैं, संकल्प कर सकते हैं, विचार कर सकते हैं, बोल सकते हैं। इस शरीर से जैसी आत्मा निकली तो सोचना बंद हो जाता है, फिर नए शरीर में प्रवेश करके ही फिर ही बुद्धि चलनी शुरू होती है। तो जैसे ही आप मोटर रूपी आत्मा इस कठपुतले से निकले तो मोटर बंद, मोटर की कोई ज़रूरत नहीं चलने की, संकल्प चलते नहीं है है ना? वहाँ पे डाइजेशन नहीं करना पड़ता है आपको। सारी जितने भी शरीर को देख रेख करना, गर्म रखना शरीर को, वो तो आत्मा करती है ना। आत्मा निकल जाती है तो शरीर ठंडा पड़ जाता है। तो वो सब कुछ नहीं करना पड़ता तो आत्मा को सोचना नहीं पड़ता शरीर से निकलने के बाद में। तो परमात्मा कहते हैं, जब तक इस शरीर में बैठे हो, इस शरीर का देख रेख करो खान पान भी देखो क्या डाल रहे हो, और साथ साथ इस शरीर को अच्छे कर्म में इस्तेमाल करो। अमानत समझने से रूहानियत आएगी। परमात्मा ने दी हुई है, अमानत मेरी नहीं है। मेरा है तो मैं अपने तरीके से चलाऊँगा। परमात्मा ने दी है तो परमात्मा के अनुसार चलाऊँगा। क्या खाना है, क्या नहीं खाना है, क्या पहनना है, क्या नहीं पहनना है, इसको कैसे संवारना है, इसको कैसे ठीक रखना है, इसको एक्सरसाइज क्या करनी है, सब कुछ परमात्मा ने बोला है, ये एक दी हुई अमानत है, इसको उस तरीके से यूज़ करो। अगर मेरी अमानत है, मेरी है तो मैं अपने तरीके से चलाऊं, मैं जो खाऊं मेरी मर्ज़ी, वो गलत हो जाता है। फिर हम परमात्मा की श्रीमत पर नहीं चल पाते हैं। फिर बाबा कहते हैं, अपनेपन की ममता नहीं रहेगी। यही सहज उपाय है निरंतर योगी। भगवान ने दिया हुआ शरीर है तो ये भी अगर याद रहे, मेरा शरीर नहीं, जाकर के आप आईने में हमेशा अपनी शरीर की खूबसूरती देखते रहिए नहीं। इस शरीर को किस खूबसूरत कार्य में लगा रहे वो देखे ना कि शरीर की खूबसूरती। तो परमात्मा कहते हैं तो सहज उपाय है निरंतर योगी। फिर आप क्या कर पाओगे? परमात्मा की याद में भी रह पाओगे। नष्ट मोहा बनने का यही तरीका है किससे? शरीर से भी नष्ट मोहा। मेरा शरीर मेरा शरीर, मेरे शरीर, हाय मेरे शरीर को क्या हो गया? हाय मेरे शरीर में ये प्रॉब्लम आ गई। परमात्मा ने दिया हुआ शरीर है, परमात्मा की सेवा में लगाएँगे तो ये शरीर भी लंबा चलेगा। फिर बाबा कहते हैं तो अब रूहानियत की स्थिति को प्रत्यक्ष करो। कैसे करें? घर को भी हम जैसे कहते हैं, भगवान ने दिया हुआ घर है, अपना घर जो भी घर है, ये शरीर भी क्या है? आत्मा के लिए घर है। तो हम आत्मा परमात्मा के दिए हुए शरीर के द्वारा अपने घर में खाना पकाते हैं तो हम क्या कर रहे हैं? हम परमात्मा के घर में खाना पकाएँ, ये सोचे। मेरा घर में खाना पकाया, मेरे घर को साफ रखा, मेरे घर में मैंने पोछा लगाया, मेरे घर में मैंने झाड़ू लगाया, थक जाएँगे। परमात्मा के घर में अपने घर को भी सेवा स्थान बना लो कि परमात्मा के घर में मैंने खाना पकाया, परमात्मा के घर में मैं अपने बर्तन साफ कर रहा हूँ, कर रही हूँ, तो जाकर के ये शरीर को इस्तेमाल करके कर्म कर रही हूँ या कर रहा हूँ तो थकावट नहीं होगी। तो ये युक्ति है परमात्मा की याद में भी रहने की, कर्म योग करने की, कर्म करते हुए परमात्मा की याद में रहने की और शरीर को भी स्वस्थ रखने की, ताकि आपको थकावट ना हो। तो आज की ये ईश्वरीय वरदान, अगर आपको ऐसा कोई अनुभूति हुई हो तो आप ज़रूर शेयर करिएगा और औरों के साथ भी इस चीज़ को शेयर करें उनके सुख के लिए। ओम शांति।